हेलो गाइज तो कैसे हैं आप सोब में फिर सेगने वीडियो में आपको सवगत करता हूँ आज हम बनाने वाले फेन रेगुलेटर इसके लिए पोटेंसिल मीटर लेंगे जिसके वेली होगा 500 के से 600 के अब दोने में से कोई एक साले लेंगे और एक ट्रांजिस्टर लेंगे सब्सक्राइब लेंगे और यहां पर एक और प्लिस्टर फिल्म केपसिटर लेंगे जिसके वोल्ड दोगा 400 वोल्ट और एक डायक डीवी थिरी लेंगे और एक टेन के का ओम का रिजिस्टर लेंगे यहां पर पोटेंसिल मेटर के बीच वाले लेक पर हम डायक को जोड़ लेंगे और इसके साइड वाले लेक पर हम रजिस्टर को जोड़ लेंगे रजिस्टर का दूसरे लेक ट्रांजिस्टर के बीच वाले लेक पर जोड़ लेंगे और डायक के लेक को ट्रांजिस्टर के बढ़ितर वाले लेंगे पर जोड लेंगे इसके बाद फिल्म केपसिटर को हम फ़र्ष्ट वाले लेग को और पोटेंसिल के-ले मिटर डायक वाले लेक्ट अडुन जहां पर सोड़ हुए वहां पर उसको छोड़ कर में ओर जहां यहां पे लेंगे और एक वायर रजैस्टर के पीच वाले लेग पर चोड़ लेंगे एग वायर लेंगे ये हमारा दोनों हो गया इन पॉट आउटपुट यहां पर डाइगराम है अब डाइगराम देखके आप इसको इसको बना धू. उसके बाद हम ppc का सिट लेंगे और इसको मेजर करके इसका बॉक्स बनाएंगे कि यहां पर मैंने चार सीट कट कर लिया हुआ है और इसमें एक होल कर लेंगे कर दोरा चारो पीविसी सीट को हम जोड लेंगे उसके बाद इसके ऑपर साइट का ढकन को जोड लेंगे उसके बाद यहां पर मैंने गुलू गन के दवार इसको फिक्स कर लिया है अब बैक साइड में भी एक होल कर लेंगे वायर निकलने के लिए और यहां पर चानल लगा लेंगे तो यह रेडी हो चुका है अब इसको बूड में फिक्स करेंगे यहां पर मैंने एलपी के दौर इसको फिक्स कर लिया है और आप चाहिए तो पोटेंशल मीटर करना बड़ा लेंगे तो आपको यह कट नहीं करना पड़ेगा यहां पर छोटा इसलिए मैंने इसको कट किया होगा है और यहां पर हें फेज बता रहा है तो फेस को हम क्या करेंगे पंखया के फेज को निकाल कि एक वायर always में डाल देंगे कि जो ओपिन ऐना में के में डाल देंगे तियंग्मर वायर मेंधिक मुद्लीट हो चुका यहां पर fan का स्फिड़ थेखे सवो lambousal स्फिड करने सब्सक्राइब यह वीडियो अच्छ लगा होगा कुई यह लाइक कर सेर करें को